इसका कोई आइडिया नहीं यह पता तो मुझे इतना जाना नहीं है लेकिन मुझे यह पता है कि हाँ साधी तो की दी तब ही लड़का है उनका वाइफ का नाम क्या है मालू मैं दिम्पल यादर कहां से बिलॉंग करती है मालू मैं आपको कुछ मेरा समय ने कल गया नहीं तो मैं भी लब मेरेज करता है यह गोंती रिवर फ्रेंट है अच्छा इसको किस ने बनवाया माने स्री अखले स्यादों जी ने बनवाया इसके लव मैरी जी है कि तरह हमने भी सुना हुआ है कि शायद उनकी लव मैरेज जिसने जो भी बनवाया अखले स्यादों ने बनाए उन्हीं का देन है कि आज लखनू ऐसा है जब से आये हैं सिरी बलतकार उनके विधायक बलतकार कर रहें उनके चिनमयानंद बलतकार कर रहें उनके पुलदीव और जातपात की राजनीति करते हैं गरिब कैसे जी रहा है कैसे नहीं जी रहा है उसकी राजनीति नहीं अपन्डा है गरीबी नहीं गरीबियों को मिटा दो खुद गरीबी मिट जाएगी अख्लेस यादो के रिलेशनशिप के बारे में लोग कितना कुछ जानते हैं अख्लेस यादो के रिलेशन्सिप के बारे में क्या या कुछ लोग अकले शादो ने लव मेरीज के इसके बारे में तो जो ऐसा हमने सुना हुआ है कि शायद उनकी लव मैरीज थी अब उनको देखके तो लगता ही है सकसे होती है और डिपेंड करता है परसंट डू परसंट कपल अगर अंडेस्टेंडिंग है तो डेफिनिटली जो करते भी तो डेफिनिटली वह सक्सेस्फुल रहती है क्या मालूम है अखले से दो जब इनका यह रिलेशन सुरू हुआ लव मेरीज वाला इनकी एज क्या होगी बता सकते हैं ऐसा तो कुछ भी नहीं है बहुत ज्यादा मैंने उनके उपर ज्यान नहीं है मेरे को जी मैं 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 दर्सकों को बता दू कि अखले स्यादो की एज ती स्रिफ 21 साल की और डिमपर यादो की एज ती मात 17 साल की जब से इन दोनों का रिलेशन सीप चला है बहुत तगड़ा वाला साधी कब हुई इस बारे में तो कोई जानकारी हमें नहीं है नहीं परस्नल परस्नल कोई इ कहां से बिलोंग करती है मालू मैं अपको कुछी कैसा लग रहा है यहां पर आके आपको अच्छा लग रहा है ठीक है लेकिन अगर पानी को एक्सेस करने का कुछ तरीका देते तो मैं जादा अच्छा लगता है कि यह सपा की गवर्रमेंट थी समाजवाज पाटे की तो यह अखले स्यादा मानी मुकंतिपूर मुकंति उनका प्रोजेट था बनाया गया यह तेकन यह देवर्फरन्ट पर मों की पहली बार बज्जेट है जिए जिए कवरेट कर रहा है पहली बार नहीं किसा लग रहा है जाना नजारा लिए पूर्मुखंदी को बहुत सुपकामनायक उन्होंने इतने बड़ी अप्लेस जनताक्ली बनाया यह तो हो गई आपकी तारीफ अब बात करते हैं कि जब अखलेश की सरकार थी यहां पर टिकेट कितने रुपए का था था भी यह नहीं था इस वात की तो हमें जानकार य नहीं है कितने रुपए का था कि मैं आप से पुछने के टिकेट के बारे में जनती है जब अखलेश सरकार थी उतर प्रदेश के अंदर तब टिकेट अवलेबल थे यहां पर फ्री में यहां पर विजिट कर सकते थे और अभी हमारे जो बच्चे हैं वो लोग आये तो यह सब देखके वो बहुत खुश भी है तो हमें भी अच्छा लग रहा है कि हमने अपने बच्चों को इतनी अच्छी जगे दिखाई और परस्नली भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर आके बहुत अच्छा फिल हो अगलेश यहां तुने लब मरीश करी आरे डेवलेप्मेंट के लिए तरीके से कह सकते हैं कि यहां टूरिस स्पोर्ट होगा लोग आएंगे बैठेंगे तो लोगों को भी अच्छा लगेगा और वो एंच्छा भी करेंगे सासा जो यह एरिया है इसका यूटिलाइजेशन अगर कहलें अच्छे तरीके से यूटिला करें मेरा समय मेरें मेरा संभाते मैं यह रहे बगति करता रहां इंदी कता-पेजिंश करता हूं अघ्ट करता हूंर्ण से इंदीक और माने मंकमंत जीन चाहां जान। उस भ्याब पर मैं किसकता हूँ कि हाँ बहुत ही अच्छा काम किया गया इसा पासरकार के द्वारा जी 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 अखिलेश यादो को पिता जी का नम जानते हैं सर पिल्कूँ माणनी है मुलाइम सिंह आदफ जी उन्हों ने क्या किया था लेकिन पर पता होती है ना पीछे की पता तो मुझे आशा जाना नहीं है लेकिन मुझे यह पता है कि हाँ साधी तो की दी तभी लड़का है उनका क्या जिस जगह पर खड़े है इसका नाम क्या है अधिम सहर पार्क है जोकी यह गोंति नचीन ही है फोटोनार एक पहले वैसे प्लेस लकनाव में है और यह जो प्र प्रड़ को अधरunci के अंदर प्लेस पर गए हुआ है इसका नाम ए जाने तक मिसर पर बिसिकले कोई निए मैं सरके पूछता हूं जानते हैं यह जगह के नाम क्या है गोंती रिवर फ्रेंट क्यों बनाया गया सर इसे सर यह अखले श्रादब का साम में सजिकर नहीं जनने से उपर उनको ध्यान रहा है हमेशा तुन्होंने काने स्टेडियम भी बनवाया रज इसे पर जादा तर द्धान है लेकिन फिलाल को भी अभी ऐसा कुणोंने काम नहीं दिया सो नमर पुलिस सेवा थी और एक्स भी मैंने बता दिया यह पिंसल दिया अरे बहुत सारे काम में गरना नहीं सकता जो फैमस हो ऐसे कशोटी-मोटी योजन मैंकि सारा पैसे जो है उ इसको फिर से बता दू कि यह गोंती रिवर फ्रेंट है अचा इसको किस ने बनवाया माने सरी अखले सियादा जी ने बनवाया जब अखले स्रकार थी अभी जब इसके अंदर आई टिकेट नहीं लगता था और अब कि यह जब से योगी सरकार थे तब से टिकेट लग रहा विकास के कारण पर मैं नहीं बता सकता हूं लेकिन जो भी जो भी पार्क वाना लोहिया पार्क जनिस्वर पार्क आउए गोंती रिवर फ्रंट जो भी जिसने जो भी बनवाया अखले स्यादों ने बनाए उन्हीं का देन है कि आज लखनू ऐसा है जब से आये हैं शिरिफ बलतकार उनके विधायक बलतकार कर रहें उनके चिंवाय अनंद बलतकार कर रहें उनके मंत्रिया और बिदायकों की राजनेती करते हैं गरिब केसे जी रहा है कैसे नहीं जी रहा है उसकी राजनिती नहीं पंड़ा है गरीबी नहीं गरीबियों को मिटा दो खुद गरीबी मिट जाएगी क्या बात कई यह बहुत बड़ी बात कर दिये गरीबी मिटाने का नहीं गरीबों कोई मिटा दो मतलब कि ना रह बांस ना बजे बांस औरी बात ह दो गई यहां पे अज़सर हम बात करते हैं गोंती रिवर फ्रेंट के बारे में क्योंकि अच्छा यह जब बनवाया गया है आपको मालूम है अखिले स्यादुने लव मेरिज करी अरेंज मेरिज करी आदमी आएगा तहले गा उसका स्वास्त अच्छा रहेगा और यहां पे जो हवाएं सुद्ध वातावरण पेड़ पाउधे लगे हैं फूल लगे हैं इसकी सुगंद मिलेगी इससे नदी का किनारा है इसका पर्यावरण जो की अच्छा रहेगा इस सुच्छ और सुन्दर की वजह से बनाये थे कि यहां पे लोग आकर के सुबह साम ठालेंगे उ हम लोग कि अच्छा परता है अब को बात है ऑप तो बहुत दूर से और अगुति पैक कैसा और में में तो सर संद्ल करेंगे तो इतना पड़ेंग शक्तल violation अकलेज जी के सरकार में कहते थे कि 20 घंटे जो है बिजली की तार रुपे जो है कपड़े सुकवाते हैं आज तो उनकी सरकार में सायद नहीं हुआ था इनकी सरकार में जरूर हो रहा है इनके सरकार पर यूनिट का 12 रुपे ले रहा है आज दिल्ली सरकार ने सो यूनिट पर जीरो रुपया दे रहा है दिल्ली सरकार तो यह बताएगे सरकार वहां के ठीक है या उत्तर परदेश केches काई यह जवाब किया है निद्ली के चीए बहुत बेतर है उनको एसी सुबदा जितनी महिला हैं उनको पुलीस प्रोस्टरेक्षन जो है पहले के पेच्छा बहुत जादा कर दी गई है बिजली उनों चूट मिला आ देखी है वहां की जनता बहुत ही खुछ है क्रेजिवाद सरका से इतना मतलब जितने आप पेच्छा की थी वहां की दिली की सरकार उसे कई ज्यादा खुस है बहुत अच्छी है मतलब कि अनिल कपूर शूपर हीट गए दिली के अंदर बताते हैं आजमगड में आजमगड में एंजिटी ठीक राष्ट्री हरित प्राधिकरण वालों ने कई 19,000 गरीबों का घर उजाडने जा रहा है जो कि ओ गरीब ओर के लोग हैं कैसे 200-300 कमा के घर चलाते हैं वो लोग यह सरकार आज घर उजाडने वाली है आज कल दो मकान गीर गय थे धीरे धीरे सारे मकान गीर जाएगे उसी के लिए आज हम लोगों ने राष्ट्री अध उतना गुजारा करते हैं और अगर उनका घर गिर जाएगा मकान तोड़ जाएगा तो लोग रोड पर आजाएंगे और वो लोग कहां रहेंगे और कैसे रहेंगे बताईए कहां रहेंगे कैसे रहेंगे यह तो बहुत अंदर की बाते बहुत अंदर की बाते बोल दिए जि संयासि यह बढ़ व्यक्ति लिए काम करेंगे लेकिन यह तो गरीब के कूपी ही उजाड़ने के लिए लगने लिए लड़ाएगे बस हिंदु मुसलिम लड़ाये भी लड़ाय के लिए और गरीबों का इसा इसल ही राइगे गरीबों को उस ली लगों ने विश्वी द्याले कर देने का वादा किया था चुनाओ खत वादा खतम वादा खतम दो जार बाइस के बारे में बात करें आज आज हम बता रहे हैं जो अकलेश यादो जी बंफर ओड से बंफर सीड और रहे हैं तरफ एक तरफ यह बात करते हैं कुछ लोग मुझ और सबको विश्वात पड़ेगा कि मेरा ओट मैं जहां पर डाला हूं चाहे साइकल हो चाहे हाथी हो चाहे कमल का फूल हो या कांग्रिस का हाथ का पंजाओ एक तरफ यह राम मंदिर बनवाने की बात करते हैं और दूसरी तरफ आजम गड़ में बारा मंदी तोड़वाने बार है यह राष्ट्री हडशिआध अधिक रढ़ वाले एक तरफ सरकार मंदीर बनवाने को कहती है और आजम गड़ में 12 घाटों का मंदीर तोड़ा जा रहा है यह क्या कैसा नियम है कैसा नियम लागू की ए एक तरफ मंदीर बनवाने का एक धार्म की बात करते हो जात की बात करती हो छित तूम क्याकर रहें बतां कि ही सजसे की कर रहे हैं चूसे कर रहे हैं खरीक कर रहे हैं उसके बारे में को यह खतम करना चाहता है अगर गरीब खतम हो जाएंगे तो अमीर-अमीर होते चले जाएंगे गरीब यहां के मिट जाएंगे तो पर देश को सरासरी कहूंगा कि उस उत्तर परदेश सरकार अपने गदी छोड़ दो कहने का मतलब है कि यह जाती और धर्म की सरकार है और जात उने देश से नहीं है जनाब जब उत्तर परदेश सरकार अखिलेस यादो की थी तब इसे विदेश से मंगाया गया था और देख सकते हैं यहां पर तमाम यह च्छत्रियां लगी हुई है यह खुबसूरती है लखनो की मतलब कि कहीं ने कहीं यह लखनो की खुबसूरती के available थे, बहुत कि free entry थी, कोई भी आ सकता था morning walk करने या फिर evening walk करने, घूमने टहलने के लिए अपने बच्चों के साथ, पनी family के साथ, couples भी आते थे, लेकिन जब से उतर परदेश के अंदर BJP सरकार आई है, तब से यहाँ पर टिकेट available कर दिये गाए है, खेर, कहीं ने कहीं, यह चिंता कभी से है, 10 रुपर टिकेट है, लेकिन है, टिकेट तो available है, खेर, हम ऐसे दिलचेफ बातों से आपको रूबर उकड़ाते रहेंगे, बने रहमार साथ, देखते रहें भारत एक सोच, क्योंकि यह खबर है, आपके भारत के, आपके लखनो की, कैमरा परसेंट सचिन के साथ, मोहित, लखनो.